राधे राधे दोस्तों, ये है देखिए hare matar ka chhola. अब आप सोच रहे होंगे कि गर्मियों में कहाँ से हमें hara matar मिल गया। हमने hara matar ना तो बाहर से ख़रीदा था, ना ही तो कुछ भी किया था। मैं ये मैं आपको बाद में बताऊंगी कि हमें hara matar कहाँ से मिला, कैसे मिला। और देखिए छोला मेरा विश्वास मानिए बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बन करके तैयार हुआ था, बहुत ही कम से कम मसालों में। तो आप हमारा वीडियो अंत तक देखिए, आपको ज़रूर से ज़रूर पता चलेगा। The hectare site पर आप ज़रूर जाइए, उसको रिसर्च करिए। अगर आपकी कोई भी प्रॉपर्टी सेल करनी है तो उसमें डालिए। देखिए ये हमने रात को hara matar मटर भिगा दिया था और फिर देखिए फूलने के बाद कैसा लग रहा है कि hara matar पूरा कितना बड़ा बड़ा, देखिए एक एक पीस है hare matar का। ये सब चीज़ें मैं आपको बाद में बताऊंगी कि कौन सा मटर, कैसा मटर, क्या ले। और देखिए हमने मटर को अच्छे से वॉश कर लिया है। और matar ka chhola बनाने में एक तो मसाले बहुत ही कम जाते हैं, दूसरी बात बहुत ही अच्छा बन करके तैयार हो जाता है। देखिए केवल इतने सी चीज़ों से हमने छोला बनाया है। दो प्याज, दो टमाटर और हरे मिर्च को हमने लहसुन अदरक को ग्राइंड कर लिया था, एक प्याज तड़के में डालने के लिए, और ये कुछ खड़े गरम मसाले को लिया है जो हम तड़के में यूज करेंगे। जीरा, काली मिर्च, जायफल, जावित्री, थोड़ा थोड़ा केवल लिया था। अब यहाँ पर हमने कुकर को चढ़ा दिया है और दो चम्मच डाल दिया है सरसों का तेल। अब सरसों का तेल गर्म होना, अच्छे से गर्म होना बहुत ज़रूरी है। गर्म होने के बाद ही आप उसमें तड़का डालिएगा। अब देखिए जो भी हमने खड़े मसाले को लिया था उसमें हमने कुकर में डाल दिया है। खड़ा मसाला जब तड़कने लगेगा, तेज़पत्ता भी डाल दिया, जब तड़कने लगेगा अच्छे से, उसके बाद हमने एक जो बड़ा प्याज हमने काटा था तड़के के लिए, उस प्याज को हमने डाल दिया है इसमें। अब ये प्याज जब तक लाल होगा, इसे अच्छे से प्याज को हमें लाल होने देना है। एक बात का ध्यान ज़रूर दीजिएगा कि सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। गर्म नहीं होगा तो उसमें से कच्चा कच्चा स्वाद आता है सरसों के तेल से। देखिए प्याज हमारा लाल हो गया तो हमने जो भी मसाले को पीस करके रखा था, प्याज टमाटर को, वो सब हमने डाल दिया है। अब उसके साथ साथ हम बहुत थोड़ा थोड़ा इसमें एक से डेढ़ चम्मच के करीब गरम मसाला और धनिया पाउडर का मिक्स जो मैं रखती हूँ मसाला, वो डाल दिया। थोड़ा सा हल्दी डाल दिया, थोड़ा सा थोड़ा सा लाल मिर्च डाल दिया है और थोड़ा सा अपने स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है। और इसमें हमने पांच हरे मिर्च का यूज किया है, लाल मिर्च मैंने बहुत ही कम डाला है। अब इस मसाले को हमें बहुत ही अच्छे से भून लेना है। और बहुत ही अच्छे से भूनने के बाद देखिए यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि हमारे कुकर में जो मसाले जो है अच्छे से भून गए हैं और तेल किनारे किनारे देखिए लग गया है। इसका मतलब कि हमारा मसाला बहुत ही अच्छे से भून करके ये तैयार हो गया है। और भूनने के बाद जब ये हमारा मसाला अच्छे से भून जाएगा तो फिर हम इसमें जो भी मटर को रखा था वॉश करके, वो सारे मटर को हम इसमें डाल देंगे। देखिए अब यहाँ पर थोड़े एक मिनट के लिए केवल मटर के साथ हम मसाले को अच्छे से भून लेते हैं।
और इसके बाद फिर हमें इसमें पानी ऐड करना है। अब यहाँ पर पानी आपको अपने अकॉर्डिंग ऐड करना होगा कि आप कैसा छोला खाना चाहते हैं, सूखा छोला खाना चाहते हैं या फिर थोड़ा ग्रेवी वाला छोला आपको चाहिए, तो आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग पानी डाल दीजिएगा और उसी हिसाब से थोड़ा मसाले भी डालिएगा। लास्ट में कसूरी मेथी, जो कि मेरा फेवरेट मसाला है, वो मैं ज़रूर से ज़रूर डालती हूँ। इसको डालते ही पूरा स्वाद भरपूर आ जाता है। देखिए मेरा छोला बन करके भयंकर तैयार हो चुका है, बहुत ही टेस्टी छोला बना था। अगर मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर से ज़रूर करिए। देखिए ये है मटर, वो मटर है जो कि देखिए मैंने लास्ट टाइम में जो मटर आता है उस मटर का अच्छा मटर जो खाने में स्वाद वाला होता है, मीठा मटर, उन सारे मटर को हमने छील करके कम से कम पाँच दस किलो मटर हमने लिया था, उसको छील करके और हमने उसके बीज को बहुत ही अच्छे से हरे हरे मटर को धूप दिखला दिया था। धूप दिखलाने के बाद देखिए इस तरीके से हमारा मटर हो जाता है। फिर दो कटोरी मटर हमने रात में भिगा दिया था और सुबह उसका छोला बना लिया था। आप भी इस तरीके से साल भर के लिए मटर को स्टोर करके रख सकते हैं और इसमें कुछ भी नहीं होता अगर आप धूप बस अच्छे से दिखाते रहिए।
इस तरह आप साल भर सबको हरे मटर का टेस्टी टेस्टी छोला बनाते रहिए और सबको खिलाते रहिए। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ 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 आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर से ज़रूर करिए। आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.